Welcome to my kitchen. आज हम लोग Fruit samosa बनाने वाले हैं। इसके लिए सबसे पहले Maida में काला जीरा मिलाएँगे और उसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और साथ में लेंगे नमक। आप नमक स्वाद अनुसार लीजिएगा। अब हम इसमें रिफाइंड तेल डाल देते हैं और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और रोटी का जो डो होता है बिल्कुल वैसे ही थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसे हम मिक्स करते हुए बनाएंगे। ये देखिए, ये हमारा डो बिल्कुल तैयार हो गया। अब इसमें हम लोग थोड़ा सा तेल डाल करके इसको आधे घंटे के लिए ढक के रख देंगे। जब तक आटा हमारा सेट होता है हम फ्रूट को काट लेते हैं। फ्रूट में मैंने आम और गाजर लिया है, इसे छोटे टुकड़े में काट लेंगे। यहाँ मैंने काट लिया है और गुड़ डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और ये देखिए, हमारा आटा बिल्कुल सेट हो चुका है, ये रेडी हो चुका है। अब हम इसका छोटा-छोटा लोई निकाल लेंगे और इसे रोटी की तरह बेल लेंगे। आपको अगर recipe में इंटरेस्ट है तो आप हमारे YouTube channel Soren kitchen को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए, हमने काट लिया है इसे। अब हम इसे samosa का शेप देंगे। ये रहा अच्छे से। अब हम इसमें फ्रूट डाल करके इसे पानी से अच्छी तरह से हम इसके किनारे को सील कर देंगे। अगर हम सील नहीं करेंगे तो जब हम इसे फ्राई करेंगे तो ये निकल सकता है, इसीलिए आप सील हो सके। यहाँ मैंने तेल गरम कर लिया है और एक एक करके सारे समोसों को डाल करके इसे हम फ्राई कर लेंगे। आपको हमारी recipe कैसे लगी आप हमें कमेंट बॉक्स पे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ। तब तक खाते रहिए, मुस्कुराते रहिए।